हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक कड़कर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोन तथा व्यसनमुक्ती तग्य हूं महाराष्ट में अकोला मुंबे पुणे नागपूर यहां हमारे हॉस्पिटल से मनोरुगन तथा व्यसनी लोगों का मुप्चार करते हैं बिना रिषितार हम साथ में भरती करते हुआ हम जो हिपनोटाइज करते हैं है ओ अव्य हेटरो हिपनाड़िज हां मैं लोगों को सिखाता हूं सेल्फ हिपनाज मतलब खुदने खुद को कैसा सम्म्मॉध करना बताता हूं सब कॉंशेस माइं के ऊपर कैसा उसके इंप्रिंटिंग करना या वह साल जो दवाईं हैं चलू रहती है बन हो जाती है कि लोगों को वोता क्या है कि टेंशन हैं में तो वोलता हूं कि अलप्र васig lang का मतलब मतलब जो ड्रग है तो लाखोड का है और उसके लथ लोगों को लग गई पर को इसलिए लगते और वोगों का दिमाग जो है ना वह हैपर जासा हो गई है कि मैं भूख जादा सुछते हैं लोग। बहुंच जादा टेंशन है बहुंच जादा व्री मकाई चिन्ट फोबिया है और उसके लिए और घाय कार ने के लिए शांत कर नेeline रिलाक्स करने के लिए उनको जरुत होती है कुछ दवाई लेने के और फिर वो दवाई लोग लेते रहते हैं अलपरावलांगाम का जो ड्रग है वो 0.25 मिलिग्राम गोली आती है और वो हमारे देश में कितने किलो रोज बिकी जाती है पता नहीं किलो में 0.25 मिलिग्राम की गोली रहती है संबोहन से होता क्या है कि संबोहन से आप अपने आपको सूचना देके ब्रेन को रिलाक्स करते हैं मतलब जो गोली काम करती है जो टैबलेट जो मेडिसिन दवा जो काम करती है वो काम आप सेल्फ सजेशन के माद्यम से ब्रेन को रिलाक्सेशन की सूचना दे के ब्रेन को रिलाक्स कर सकते एक बार ब्रेन रिलाक्स हो गया तो फिर उसका फायदा अपने पूरे बदन को होता है पिर डर निकल जाएगा, tensions, worries, anxieties जो है ना वो निकल जाएगी, क्योंकि लाइफ में जो चीज होना है वो तो हो नहीं है, समझे एक्सिरेंट हो गया, एक बार एक्सिरेंट हो गया, उसका डर मन में बैठा, अब वो डर लेके मैं मेरा जिवन काटे रहूं, या बिताते रहूं तो कैसा होंगा, मगर बार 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 विचली होता है, ऑभी मेरा एक्सिरेंट होंगा, कोई किसे को हार्ट एटक आ गया, वो मर गया, वरिसार होंगा अपना या कोई दोस में से होंगा, तो अभी वो हो गई चीज, उसका मुझे डर लगता है, कि मैं मरू क्या, मैं मर जाओ या कोई बिमारी हो जाएंगे कोई टीवी हो जाएंगा है एसा डर लगना तो वह जो ब्रेन अभी है पर जाहीं हो गया है बहुत ज्यादा उसमें chemical imbalance हो गया chemical लोचा हो गया है उसमें फिर गोलिया काम करती है दाई काम करती है मगर उससे भी ज्यादा आपको Hypnotism, Self Hypnosis आप शीखते हैं और Hypnosis के जरीए, Visualization के जरीए, आप वो बिमारी को आप अच्छा कर सकते हैं, या Tension को आप दूर कर सकते हैं, stress आपका कम हो सकता है, आपकी चिंता कम हो सकती है, आपकी बार बार हाथ दोने की बिमारी है, जो वो ठीक हो सकती है, phobia ठीक हो सकता है, depression ठीक हो सकता है, बाकि बार-बार चिर्चिरा सवाव है, angryness है, मतलब irritability है, गुसा है, brain शान्त हो सकता है, उसकी practice करनी होगी, मैं लोगों को सिखाता हूँ कि कैसा self hypnotize करना, उसकी CD देता हूँ, cassette देता हूँ, YouTube के जो कोई हमारे में सब कुछ अच्छा मालूम है, मतलब हमको knowledge बहुत है, knowledge सब है, मगर knowledge का कुछ फायदा नहीं है, knowledge से कुछ भी होता नहीं है, क्योंकि जब तक वो conscious mind को ही मालूम है, तो उसका effect आपको subconscious mind में दिखेंगा नहीं, self hypnosis में, उसका effect subconscious mind में अपन जब सूचना है, तो self hypnosis के लोग counselling के लिए, उनको कोई problem से उसके लिए counselling करवाते हैं मेरे से, उनको phone के ओपर हम coaching करते हैं, counselling करते हैं, hypnosis के बारे में, और वैसे उनको जो भी problems है, वो problems, neuro linguistic programming या hypnosis के बारे में हम लोगों को देते हैं, ताकि लोगों का जीवन मों powerfully जी सके, हमारे मनोरुणर लोग और वैसनी लोग, दोनों भी उनका इलाज हम करते हैं, और बाकि जो minor mental illness है, उसका इलाज जो है न वो संभून से, hypnardism से होता है, medicine भी हम देते हैं, कोई ऐसा बोलता है कि हमको तुरंत इलाज होना, मेरी exam है, exam में मुझे बहुत डर लग रहा है, अभी मैं exam कैसी दू, hypnardism कि जो लोगों का phobia होंगा, कि इसको exam का phobia होंगा, डर होंगा, या लोगों में जाने का डर होंगा, तो वो भी हमारे आके करते हैं, तो आप जरूर हमारे, मतलब जानकारी लेलो, आप जरूर हमाले वरकषास में आईए, sun ayon के, और sun ayon आप सीख सकते, hypnardism सीख सकते, और जीवन अच्छा परिपूदन कर सकते है आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेर करो काफी लोगों को जानकर ही नहीं है संवोन के बारे में संवोन के बारे में गलत सेमी है बहुत है ये scientific मेद्र है जादा से जादा लोगों को ये वीडियो फैलाओ शेर करो, आप लाइक करो और आपको अच्छा लगा तो जरूर फेस्बूक के उपर, वाटसेप ग्रूप के उपर शेर करो, ताकि जादा से जादा लोग इसमें ग्यानी हो जाएंगे और लोगों का जीवन अच्छा हो जाएंगा So thanks again for watching, thank you very much